Hello and welcome to foodfied जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़ और आज की हमारी जो रेसिपी है वो है होममेड butter frosting. जी हाँ ये घर पे बनाई हुई butter frosting है जो केक या मफ़िन्स पे हम यूज़ करते हैं। तो ये एक्चुअली butter frosting बनाना बहुत ज़्यादा इजी है और थोड़ा सा बजट में भी रहता है तो आप घर पे इजीली इसको बना सकते हैं और ज़्यादा आपको कुछ नहीं करने की ज़रूरत होती। तो इसके लिए हम लेंगे यहाँ पे हंड्रेड ग्राम्स ऑफ़ butter. तो हंड्रेड ग्राम्स मैं इसीलिए ले रही हूँ क्योंकि मैं ये रेसिपी आपको बता रही हूँ। बाकी अगर आप केक में या कुछ भी ऐसे बना रहे हैं तो आप थोड़ा सा ज़्यादा लें क्योंकि ये कम पड़ जाएगी आपके <laughs> तो आप ज़्यादा butter वाली बना लें और टेंशन वाली बात नहीं है, अगर ज़्यादा भी बन जाती है तो आप उसे फ्रिज में रख सकते हैं और बाद में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने butter ले लिया है और इसको अच्छे से ब्लेंड करेंगे। तो ये मेरे पास हैंड जो इलेक्ट्रिक ब्लेंडर आता है वो वाला है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नॉर्मल जो विस्कर आता है उससे भी आप कर सकते हैं, बस थोड़ा सा टाइम लगता है। और थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे हमने butter लिया था ताकि ये अच्छे से बीट हो सके। तो इस तरीके से आपको अच्छे से इसको बीट कर लेना है और उसके बाद हम इसमें डालेंगे पाउडर्ड शुगर। तो ये थ्री फोर्थ cup मैं डाल रही हूँ हंड्रेड ग्राम्स के लिए। अगर आप ज़्यादा ले रहे हैं butter तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा डालना पड़ेगा और थोड़ा सा मैं vanilla essence इसमें डाल दूँगी ताकि अच्छा सा इसमें फ्लेवर भी आ जाए। और बस इसको अच्छे से हमें बीट करना है जब तक ये एकदम फ्लफ़ी नहीं हो जाता। और आप देख सकते हैं अभी अब इसका कलर जो था ये येलोविश था, लेकिन जब आप इसको अच्छे से बीट करते जाएंगे करते जाएंगे तो ये फूल भी जाएगा और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो देखिए मतलब आप देख सकते हैं कोई और कुछ नहीं करना है, सिर्फ इसको फेंटना है हमें इस तरीके से। बाकी आ, बड़ा ही आसान है, थोड़ा सा टाइम लगता है इसको वो टेक्सचर, वो जो लास्ट में जो हमें चाहिए एक फ्लफ़ी वाला टेक्सचर वो लाने के लिए। तो अगर आप इलेक्ट्रिक ब्लेंडर से कर रहे हैं तो उसमें भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बट आप अगर हैंड विस्कर से कर रहे हैं तो थोड़ा सा टाइम तो लगेगा, बट रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और बजट में होता है। तो ये देखिए हमारी जो cream है, frosting है, वो बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं गिर रही है, एकदम अच्छी गाढ़ी वाली frosting यहाँ पे बनी है। तो बस इसको ऐसे ही बनाएं और अपना केक या फिर मफ़िन, कप केक जो भी आप बना रहे हैं उस पर लगाएं और एंजॉय करें। अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो बस झटपट बनाएं और यूज़ करें इसे। Thank you for watching my videos.